नमस्कार विद्यार्थियों, आपका स्वागत है ऑनलाइन कक्षाओं में। हम अध्ययन कर रहे हैं कक्षा बारह और हमारा जो विषय है अनिवार्य हिंदी। अनिवार्य हिंदी में हमारी जो पाठ्य पुस्तक है सृजन, तो सृजन का जो गद्य खंड है उसमें हमारा जो अध्याय है चौदहवां, ठेले पर हिमालय, लेखक का नाम है धर्मवीर भारती। तो उसका हम अध्ययन कर रहे हैं। पहले हमने भाग एक का अध्ययन किया था और उसमें हमने बताया था कि किस प्रकार से जो लेखक है और उसका मित्र बैठे हुए हैं एक दुकान पे और उनको ठेले पर लदी हुई जो बर्फ़ है वो उसमें से निकलने वाला जो धुआं है, तो ऐसे लगता है कि जैसे वो स्वयं जो है हिमालय को देख रहे हैं, तो उस उनके मन में पुनः वो जो घटना है वो याद आ जाती है, जो संस्मरण है वो याद आ जाता है कि किस प्रकार से उन्होंने कौसानी की यात्रा की थी। कोसी से एक जो रास्ता है अल्मोड़ा के लिए जाता है, दूसरा कौसानी के लिए जाता है, और किस प्रकार से वो जब कौसानी की ओर बढ़ रहे हैं तो उनका जो आकर्षण है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, संतोष जो है असंतोष में बदल जाता है, धैर्य जो है धैर्य में बदल जाता है। तो एक निराशा सी उनके मन में झलकती रहती है। तो ऐसा कल हमने पढ़ा था, लेकिन जो इनके साथ में शुक्ल जी हैं वो चुप रहते हैं, वो कुछ बोलते नहीं हैं। और अचानक ही जो बस है एक बहुत लंबा मोड़ लेती है और ढाल पर चढ़ना प्रारंभ कर देती हैं। तो चलिए आगे देखते हैं कि यात्रा में क्या कठिनाइयाँ आने वाली हैं या उनकी जो यात्रा है वो आनंदप्रद होने वाली है। तो किस प्रकार का ये रहने वाला है इसमें इनकी यात्रा का किस प्रकार का बदलाव आएगा इनका जो स्वभाव है उसमें, या उनकी जो चित्तवृत्ति अपने कह सकते हैं, मन की जो व्यवहार है, आचरण है उसमें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं भाग दो के अंतर्गत। सोमेश्वर की घाटी के उत्तर में जो ऊंची पर्वतमाला है उस पर बिल्कुल शिखर पर कौसानी बसा हुआ है। अब बता रहा है लेखक इसमें कि जो सोमेश्वर की घाटी है ना, तो उसके उत्तर में जो ऊंची पर्वतमाला है उत्तर दिशा में सोमेश्वर घाटी की, तो उस पर बिल्कुल शिखर के ऊपर कौसानी बसा हुआ है। कौसानी गांव का नाम है। कौसानी से दूसरी ओर फिर ढाल शुरू हो जाती है। अब कौसानी से दूसरी ओर फिर ढाल स्टार्ट होगी क्योंकि ऊंचाई पे है, तो दूसरी तरफ तो ढाल का होना निश्चित ही है। कौसानी के अड्डे पर जाकर बस रुकी। छोटा सा बिल्कुल उजड़ा सा गांव और बर्फ़ का तो कहीं नाम निशान नहीं है। और देखिए कितनी खिन्नता उनके मन में आ चुकी है लेखक के, धर्मवीर भारती जो उनके मन में कि कोई है नहीं ऐसा, छोटा सा गांव है, उजड़ा हुआ सा है, है ना, बर्फ़ का तो कोई नामो निशान नहीं है। पहले कह रहे थे कि स्विट्जरलैंड है ये तो, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं यहाँ, बिल्कुल ठगे गए हम लोग। तो लेखक कहते हैं हम तो ठगे से गए, अब कितना खिन्न था मैं, खिन्न मतलब कि बहुत ही मैं उदास हो गया था।
लेकिन करें भी तो क्या अब। अनखाते हुए बस से उतरा कि जहाँ पर था वहीं पत्थर की मूर्ति सा स्तब्ध रह गया। अब पहले तो देखा कि कुछ नहीं है, लेकिन बाद में जब वो बस से उतरा है तो स्तब्ध रह गया एक अचानक ही। क्या देख लिया उसने ऐसा कि वो स्तंभित हो गया, आश्चर्यचकित हो गया। तो देखिए आगे कि कितना अपार सौंदर्य बिखरा था सामने की घाटी में। देखिए जो उजाड़ सी लग रही थी, है ना, उजड़ा सा गांव था, छोटा सा गांव था, तो वहाँ पे उतरे हैं। लेकिन उतरते ही लेखक कहता है कि मैं तो मूर्ति जैसे हो गया, स्तब्ध हो गया। अब क्यों हो गया? क्योंकि वहाँ पे सामने देखा तो सौंदर्य बिखरा पड़ा था अपार, जिसके कोई पार नहीं है, किनारा नहीं है, ऐसा इतना सौंदर्य। इस कहानी की, इस कोसानी की पर्वतमाला ने अपने अंचल में यह जो कलियूर की रंग बिरंगी घाटी छिपा रखी है, इसमें किन्नर और यक्ष ही तो वास करते होंगे। अब देवताओं के पास में किन्नर और देवताओं के बाद में यक्ष और किन्नरों का नंबर आता है, स्थान आता है। तो कहते हैं कि इनके बाद में जो है ना, यहाँ पे किन्नर और यक्ष ही रहते होंगे। पचासों मील चौड़ी है घाटी, हरे मखमली कालीनों जैसे खेत, सुंदर गेरुओं की सिलाई काट कर बने हुए लाल लाल रास्ते, जिनके किनारे सफ़ेद सफ़ेद पत्थरों की कतार और इधर उधर से आकर आपस में उलझा जाने वाली बेलें की लड़ियाँ, लड़ियों सी नदियाँ। अब देखिए यहाँ पे सुंदरता का वर्णन करते हुए लेखक कहता है कि पचासों मील चौड़ी यह घाटी है और हरे मखमली जो कालीन जैसे सुंदर खेत हैं और सुंदर गेरू जो रंग की सिलाई उनको काट कर लाल लाल रास्ते बनाए हुए हैं और जिनके किनारे पर सफ़ेद सफ़ेद जो पत्थरों की कतार है और उनमें से आकर आपस में उलझा जाने वाली बेलें, बेलों की जो लड़ियाँ सी नदियाँ। अब नदियाँ भी वहाँ पे काफ़ी हैं। ऐसे लगता है कि जैसे कोई बेल है बिछी हुई है और वे आपस में ही टकरा रही हैं। मन में बेसाख्ता यही आया कि इन बेलों की लड़ी को उठाकर कलाई में लपेट लूँ। बेसाख्ता मतलब उनके मन में विचार आया, उत्साह जागृत हो गया कि इन लड़ियों को उठा के मैं अपनी कलाई पे लपेट लूँ, आंखों से लगा लूँ। अकस्मात हम एक दूसरे लोक में चले आए थे। अचानक ही हम तो दूसरे लोक में आ गए। सोचा ही नहीं था, कल्पना ही नहीं की थी कि ऐसा सुंदर भी हो सकता है। इतना सुकुमार, इतना सुंदर, इतना सजा हुआ और इतना निष्कलंक कि लगा इस धरती पर तो जूते उतार कर पाँव पोंछ कर आगे बढ़ना चाहिए। अब देखिए कितनी पवित्रता जो है यहाँ पे बता रहा है लेखक, कितना सुकुमार है, बहुत ही सुंदर है ये, कोमल है और इतना सजा हुआ है, निष्कलंक है। यहाँ पे किसी प्रकार का कोई जो गंदगी नहीं है, किसी प्रकार का जो बुरे भाव कह सकते हैं वो नहीं है। तो ऐसा लगता है कि इस धरती के ऊपर तो जूते उतार कर पाँव पोंछ कर आगे बढ़ना चाहिए। धीरे धीरे मेरी निगाहों ने इस घाटी को पार किया और जहाँ ये हरे खेत और नदियाँ और वन क्षितिज के धुंधलेपन में नीले कोहरे में धुल जाते थे, वहाँ पर कुछ छोटे पर्वतों का आभास अनुभव किया।
उसके बाद बादल थे और फिर कुछ नहीं। अब देखिए लेखक बताता है कि धीरे धीरे मेरी जो निगाहें इस घाटी को पार करते हुए खेतों की ओर बढ़ रही हैं, खेतों से नदियाँ, नदियाँ से वन और क्षितिज, जहाँ पे क्षितिज कहते हैं जहाँ धरती और आसमान के मिलन का स्थान होता है, तो वहाँ पे धुंधलेपन के अंदर नीले कोहरे में धुल जाते थे। वहाँ कुछ छोटे पर्वतों का आभास मुझे हुआ और उसके बाद बादल थे और कुछ नहीं था। कुछ देर उन बादलों में निगाह भटकती रही कि अकस्मात फिर एक हल्का सा विस्मय का धक्का मन को लगा। अब देखिए अकस्मात जो है एक विस्मय आश्चर्य हुआ। इन धीरे धीरे खिसकते हुए बादलों में यह कौन चीज़ है जो अटल है? अटल मतलब जो स्थिर है, जो इधर उधर हिल नहीं रही है। यह छोटा सा बादल के टुकड़े सा और कैसा अजब रंग है इसका, न सफ़ेद न रुपहला न हल्का नीला, पर तीनों का आभास देता हुआ। अरे कितना आश्चर्यजनक इनको दृश्य दिखाई दे रहा है। यह है क्या? अब वो मन में विचार करे कि क्या है ये, बर्फ़ तो नहीं है। हाँ जी बर्फ़ नहीं है तो क्या है? अब वो खुद ही विचार करे, बातचीत करे अपने आप से। अकस्मात बिजली सा यह विचार मन में कौंधा कि इसी घाटी के पार वह नगाधिराज पर्वत सम्राट हिमालय है। इन बादलों ने उसे ढाक रखा है। वैसे वह क्या सामने है, इस उसका एक कोई छोटा सा बाल स्वभाव वाला शिखर बादलों की खिड़की से झांक रहा है। अब देखिए लेखक कल्पना कर रहा है कि ऐसे लगता है कि जैसे कोई छोटा सा बालक जो है बादलों का बच्चा जो है वो बादलों की खिड़की में से देख रहा है। तो मैं हर्षातिरेक से चीख उठा, बर्फ, हर्षातिरेक। अब हर्ष अत्यंत हो चुका है, आनंद की अनुभूति हो रही है, तो हर्ष के अधिकता के कारण से मैं चीख उठा, बर्फ। वह देखो शुक्ल जी सैन सभी ने देखा, पर अकस्मात वह फिर लुप्त हो गया। लगा उसे बाल शिखर जान किसी ने अंदर खींच लिया, खिड़की से झांक रहा है कहीं गिर न पड़े। अब देखिए किस प्रकार से लेखक कल्पना कर रहा है इसमें कि छोटा बच्चा था तो जिस प्रकार से बच्चा खिड़की में से झांकता है, उसके माता पिता या उसके जो अभिभावक हैं वो उसको खींच लेते हैं, तो उसी प्रकार से किसी ने उसको अंदर खींच <coughs> खींच लिया, कहीं वो नीचे न गिर पड़े। पर उस क्षण के लिए कि हिम दर्शन ने हमें जाने क्या भर दिया। अब हिम यानी बर्फ़ के दर्शन ने न जाने हमारे अंदर क्या भर दिया। सारी खिन्नता, निराशा, थकावट सब छूमंतर हो गई। हम सब आकुल हो उठे। आकुल मतलब व्याकुल हो गए हैं। अभी ये बादल छट जाएंगे और फिर हिमालय हमारे सामने खड़ा होगा। निरावृत असीम सौंदर्य राशि हमारे सामने अभी अभी अपना घूंघट धीरे से खिसका देगी और, और तब, और तब सचमुच मेरा दिल बुरी तरह धड़क रहा था। अब देखिए किसी चीज़ की अगर हम कल्पना करते हैं ना और उसकी निकटता हमें मिलने वाली होती है तो हमारा जो हृदय वो बुरी तरह से धड़कना प्रारंभ कर देता है। लेकिन शुक्ल जी शांत थे, केवल मेरी ओर देखकर कभी-कभी मुस्कुरा देते थे, जिसका अभिप्राय था इतने अधीर थे, कोसानी आया भी नहीं और मुँह लटका लिया।
अब समझे यहाँ का जादू। डाक बंगले के खान सामी ने बताया कि आप लोग बड़े खुशकिस्मत हैं साहब, चौदह टूरिस्ट आकर हफ्ते भर पड़े रहे, बर्फ़ नहीं दिखी। अब खानसामा कहते हैं जो रसोई है ना, उसको खानसामा कहा जाता है। तो हम जहाँ रुके ना डाक बंगले में, तो वो खानसामा था जो रसोईया था, वो कहते हैं कि आप बड़े खुशकिस्मत हैं कि यहाँ पे बर्फ़ गिर रही है। पहले चौदह टूरिस्ट आए थे यहाँ पे और एक हफ्ता भर यहाँ रुके, लेकिन बर्फ़ नहीं दिखी उनको। आज तो आपके आते ही आसार खुलने के हो रहे हैं। अब खुलने के मतलब कि बर्फ़ गिरेगी, तो ऐसा लग रहा है। सामान रख दिया गया, पर सभी बिना चाय पिए सामने के बरामदे में बैठ बैठे रहे और एकटक सामने देखते रहे। बादल धीरे धीरे नीचे उतर रहे थे और एक एक कर नए नए शिखर की हिमरेखाएं अनावरित हो रही थीं और फिर सब खुल गया। बाईं ओर से शुरू होकर दाईं ओर गहरे शून्य में धंसती जाती हुई हिम शिखरों की उबड़ खाबड़ रहस्यमयी रोमांचक श्रृंखला। अब इसमें लेखक कहता है कि बाईं ओर से शुरू होकर जो दाईं ओर गहरे शून्य में धंसती जा रही थी, यानी खालिस्तान था, गहराई थी, तो हिम शिखरों की जो उबड़ खाबड़ रहस्यमयी रोमांचक श्रृंखला थी वो हमें दिखाई दे रही थी। हमारे मन में उस समय क्या भावनाएं उठ रही थी, यह अगर बता पाता तो वह तो यह खरोंच, यह पीर ही क्यों रह गई होती। और लेखक कहते हैं कि हमारे मन में उस समय क्या भाव उठ रहे थे, तो अगर मैं बता देता तो ये खरोंच जो है ना, जो बर्फ़ की सिल्लियों ने हमारे मन में अभी डाली है या पीड़ा जो उत्पन्न की है, तो वह नहीं रहती। <clears throat> सिर्फ एक धुंधला सा संवेदन इसका अवश्य था कि जैसे बर्फ़ की सिल के सामने खड़े होने पर मुँह पर ठंडी ठंडी भाप लगती है, वैसे ही हिमालय की शीतलता माथे को छू रही थी, छू रही है और सारे संघर्ष, सारे अंतर्द्वंद, सारे ताप जैसे नष्ट हो रही हैं। अब देखिए लेखक कहते हैं कि जिस प्रकार से हम बर्फ़ की सिल्ली के सामने खड़े हो जाते हैं ना, तो ठंडी हवा हमारे यहाँ लगती है, जो ठंडी ठंडी भाप लगती है, तो उससे उसी प्रकार से ही हिमालय की जो शीतलता है वह हमारे माथे को छू रही थी, हमारे जो संघर्ष थे, जो अंतर्द्वंद थे, सारे जो ताप है उनको नष्ट कर रही थी। अब क्यों पुराने साधकों ने दैहिक, दैविक और भौतिक कष्टों को ताप कहा है और उसे शमित करने के लिए वे क्यों हिमालय जाते थे, यह पहली बार मेरी समझ में आ रहा था। अब देखिए तीन ताप बताए गए हैं, दैहिक, दैविक और भौतिक। तो लेखक कहते हैं कि इन तीनों को सब शमित करने के लिए, दूर करने के लिए ही यहाँ पे साधु संन्यासी आते थे, जो साधक हैं वो आते थे। तो ये बात मेरे पहली बार समझ में आई है। और अकस्मात एक दूसरा तथ्य मेरे मन के क्षितिज पर उदित हुआ, कितनी कितनी पुरानी है यह हिमराशि, जाने किस आदिम काल से यह शाश्वत अविनाशी हिम इन शिखरों पर जमा हुआ है। कुछ विदेशियों ने इसलिए हिमालय की इस बर्फ़ को कहा है चिरंतन हिम, एनरट स्नो। सूरज ढल रहा था और सुदूर शिखरों पर दर्रे, ग्लेशियर, ढाल, घाटियों का क्षीण आभास मिलने लगा था। अब क्योंकि सूरज धीरे धीरे ढल रहा है तो जिसके कारण से जो दर्रे हैं, जो शिखर हैं, ग्लेशियर हैं, जो ढाल हैं, जो घाटियाँ हैं, वे धीरे धीरे क्षीण होती हुई दिखाई लग रही थी। क्षीण मतलब कि धीरे धीरे हमारी आंखों से ओझल होती हुई प्रतीत हो रही थी। आतंकित मन से मैंने यह सोचा था कि पता नहीं इस, इन पर कभी मनुष्य का चरण पड़ा भी है या नहीं, या अनंत काल से इन सुने बर्फ ढके दर्रों में सिर्फ बर्फ के अंधड़ हूँ हूँ करते हुए बहते रहे हैं। अंधड़ का मतलब होता है तूफान। कि क्या केवल यहाँ पे सिर्फ जो बर्फ के तूफान ही यहाँ पे आते रहे हैं क्या? सूरज डूबने लगा और धीरे धीरे ग्लेशियरों में पिघल, पिघली केसर बहने लगी। अब ग्लेशियरों में पिघली केसर, अब केसर का रंग लाल है इसमें, तो जैसे जैसे सूरज डूब रहा है तो वैसे वैसे जो लालिमा है वो बर्फ पर गिर रही है और ऐसे लग रहा है कि जैसे केसर उनके ऊपर बह रहा हो। बर्फ कमल के लाल फूलों में बदलने लगी, घाटियाँ गहरी पीली हो गई, अंधेरा होने लगा तो हम उठे और मुँह हाथ धोने और चाय पीने में लगे, पर सब चुपचाप थे। अब कोई बोल नहीं रहा है कुछ भी, गुमसुम, जैसे सबका कुछ छिन गया हो या शायद सबको कुछ ऐसा मिल गया हो जिसे अंदर ही अंदर सहेजने में सब आत्मलीन हो या अपने में डूब गए हों। थोड़ी देर में चांद निकला और हम फिर बाहर निकले। इस बार सब शांत था, जैसे हिम सो रहा हो। मैं थोड़ा अलग आराम कुर्सी खींचकर बैठ गया। आराम कुर्सी मतलब कि आपने देखा होगा कि जो कुर्सी पर बैठने पे ना आगे पीछे होती रहती है अपने आप, तो उसे आराम कुर्सी कहा जाता है। वो बैठ गए उसके ऊपर जो लेखक है। यह मेरा मन इतना कल्पनाहीन क्यों हो गया है? अब लेखक वो कह रहा है कि मेरा मन कल्पनाहीन कैसे हो गया, कल्पनाएं क्यों नहीं आ रही मेरे मन में, ऐसे विचार क्यों नहीं आ रहे हैं? इसी हिमालय को देखकर किसने किसने क्या क्या नहीं लिखा, और यह मेरा मन है कि एक कविता तो दूर, एक पंक्ति हाय एक शब्द भी तो नहीं जानता। अब आत्मग्लानि का जो भाव है लेखक के मन में आ रहा है कि वो कुछ भी नहीं जान रहा है अब, पर कुछ नहीं, यह सब कितना छोटा लग रहा है इस हिम सम्राट के समक्ष। अब हिम सम्राट जो है वो हिमालय को आ गया है, पर धीरे धीरे लगा कि मन के अंदर भी बादल थे जो छट रहे हैं। अब क्या बादल थे? अब असंतोष है ना, इस प्रकार के भाव उनके मन में आ रहे थे ना कि कोसानी तो आ गए हैं, कुछ दिख नहीं रहा, चारों तरफ सूखे जो पर्वत हैं तो कहीं भी कोई जो हरियाली दिखाई नहीं दे रही। तो ऐसे जो मन के अंदर विकार रूपी जो बादल थे वो छट रहे हैं।
कुछ ऐसा उभर रहा है जो इन शिखरों की ही प्रकृति का है, कुछ ऐसा जो इसी ऊंचाई पर उठने की चेष्टा कर रहा है ताकि इनसे इन्हीं के स्तर पर मिल सके। लगा यह हिमालय बड़े भाई की तरह ऊपर चढ़ गया है और मुझे छोटे भाई को नीचे खड़ा हुआ कुंठित और लज्जित देखकर थोड़ा उत्साहित भी कर रहा है, स्नेह भरी चुनौती भी दे रहा है, हिम्मत है ऊंचे उठोगे। वो कह रहा है कि जो हिमालय है वो मुझे चुनौती दे रहे हैं, एक साहस बंधा रहा है कि तुम भी ऊपर उठ सकते हो और हिम्मत रखो। और सहसा सन्नाटा तोड़कर सैन रविंद्र की कोई पंक्ति गा उठा और जैसे तंद्रा टूट गई और हम सक्रिय हो, हो उठे। अदम्य शक्ति उल्लास आनंद जैसे हमें छलक पड़ रहा था। सबसे अधिक खुश था सैन, बच्चों की तरह चंचल, चिड़ियों की तरह चहकता हुआ। अब क्योंकि ये भी तो इनका एक साथी था ना जो शुक्ल जी के साथ में आया था, बिल्कुल ऐसे पहले सिंह आसमान लग रहा था और था, तो मन में ऐसी धारणा हुई, लेकिन बाद में लेखक कहते हैं कि वो तो बहुत अच्छे स्वभाव के हैं। अब उन्हीं का ये वर्णन हो रहा है कि बड़े तो थे ही ये, लेकिन बच्चों की तरह चंचल भी थे, चिड़ियों की तरह चहचहा भी रहे थे। बोला भाई साहब हम तो वंडरस्ट्रक हैं कि यह भगवान का क्या क्या करतूत इस हिमालय में होता है। करतूत मतलब कार्य। इस पर हमारी हंसी मुश्किल से ठंडी हो पाई थी कि अकस्मात वह शीर्षासन करने लगा। पूछा गया तो बोला हम नए पर्सपेक्टिव से हिमालय देखेगा। बाद में मालूम हुआ कि वह मुंबई के अत्याधुनिक चित्रशैली से थोड़ा नाराज हैं और कहने लगा ओ सब जीनियस लोग सिर का बल खड़ा होकर दुनिया को देखता है, इसी से हम भी सिर का बल हिमालय देखता है। अब देखिए इसमें वो बता रहे हैं कि सभी लोग जो हैं सिर के बल खड़े होकर दुनिया को देखते हैं और हम भी सिर के बल हिमालय को देखी देखते हैं। दूसरे दिन घाटी में उतरकर बारह मील चलकर हम बैजनाथ पहुंचे, जहां गोमती बहती है। गोमती की उज्ज्वल जलराशि में हिमालय की बर्फीली चोटियों की छाया तैर रही थी। अब दूसरे दिन जो है, पहले दिन तो सिर्फ हिमालय के दर्शन किए हैं, देखा है और डाक बंगले से वो दूर नहीं गई हैं, लेकिन दूसरे दिन जो है घाटी में उतरकर बारह मील चलकर हम बैजनाथ पहुँचे, जहाँ गोमती बहती है। गोमती ये नदी का नाम है। गोमती की उज्ज्वल जो जल राशि में हिमालय की बर्फीली चोटियों की छाया तैर रही थी। अब गोमती नदी की जो जल राशि है, जो जल है, उसमें उज्ज्वलता में जो हिमालय की बर्फीली चोटियां हैं उनकी छाया तैर रही थी। पता नहीं उन शिखरों पर कब पहुंचूं, पर उस जल में तैरते हुए हिमालय से जी भर कर बहटा उसमें डूबा रहा। अब देखिए लेखक कहते हैं कि उन चोटियों पर तो न जाने कब चढ़ूं, लेकिन हिमालय की जो चोटियों की जो प्रतिछाया थी, जो गोमती की जो जलराशि के अंदर आ रही थी, तो उनके माध्यम से मैंने हिमालय की जो चोटियां थी उनको जी भर के देखा और उनमें डूबा रहा। आज भी उसकी याद आती है तो मन पीड़ा उठता है। पीड़ा मतलब पीड़ा भर जाती है मन में।
कल ठेले के बर्फ़ को देखकर वे मेरे मित्र उपन्यासकार जिस तरह स्मृतियों में डूब गए, उस दर्द को समझता हूँ और जब ठेले पर हिमालय की बात कहकर हंसता हूँ तो वह उस दर्द को भुलाने का ही बहाना है। अब देखिए, लेखक ने जिस सुंदरता का अनुभव किया था तो वह उससे काफ़ी दूर है। तो लेखक कहता है कि जो दर्द मन में उठता है तो मैं उसको भुलाने की कोशिश करता हूँ। वे बर्फ़ की ऊंचाइयाँ बार बार बुलाती हैं और हम हैं कि चौराहों पर खड़े ठेले पर लदकर निकलने वाली बर्फ़ को ही देखकर मन बहला लेते हैं। किसी ऐसे क्षण में ऐसे ही ठेलों पर लदे हिमालयों से घिरकर ही तो तुलसी ने नहीं कहा था, कभू हो यही रहनी रहो रहोगे, मैं क्या कभी ऐसे भी रह सकूँगा? वास्तविक हिमशिखरों की ऊंचाइयों पर। और तब मन में आता है कि मेरा फिर हिमालय को किसी के हाथ संदेशा भेजूं, नहीं बंधु आऊँगा। अब देखिए, हिमालय मुझे ना किसी न किसी रूप में बार बार बुला रहा है। अब जैसे बर्फ़ की सिल्लियों के रूप में मुझे बुला रहा है, तो लेखक कहता है कि मन में आता है कि किसी का संदेशा भेज दूं हिमालय को कि मैं वापस आऊँगा, मैं फिर लौट लौट कर वहीं आऊँगा, उन्हीं ऊंचाइयों पर तो मेरा वास है और आवास है, वहीं मन रमता है, मैं करूं तो क्या करूं। अब लेखक जो है प्रश्न हमारे सामने प्रकट करता है कि मेरा मन तो वहीं पर रमता है, लेकिन करूं भी तो क्या करूं मैं, क्योंकि वहाँ जाने को मन तो कर रहा है लेकिन परिस्थितियाँ ऐसी कि वहाँ जाने जाया नहीं जा रहा है। तो इस प्रकार से लेखक के मन में बार बार ऐसी पीड़ा जागृत होती है कि वो पुनः उसी आनंद को भोगे जिसको उसने पहले भोगा था, जो कौसानी की यात्रा में उसने देखा था। तो ये था हमारा चौदहवां अध्याय, ठेले पर हिमालय, धर्मवीर भारती का लिखा हुआ, तो जिसका आज हमने अध्ययन किया है और भाग दो के अंतर्गत हमने देखा है कि किस प्रकार से उसकी सुंदरता थी हिमालय की, और कौसानी जो कितना छोटा सा गांव है लेकिन फिर भी अत्यंत सुंदर है। वास्तव में ही वह सुंदरता को अपने अंदर समेटे हुए हैं। तो ये था हमारा अध्याय चौदहवां, ठेले पर हिमालय। तो इसी के साथ ही हमारा ये अध्याय यहाँ पूर्ण हुआ। तो आगे के अध्यायों के साथ पुनः अपने प्रारंभ करेंगे, लेकिन आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।